तो हेलो गाइस वेलकम वेड़ टू माई यूटुब चैनल आज हम जा रहे हैं बगीचा बगीचा का एरिया चलते हैं आप वीडियो में बने रहेगा और पूरा वीडियो देखेगा चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिए कुछ यह रास्ता है मैंपाट का रास्ता तो अभी सुगा साथ बज रहा है तो चलते हैं आगे की ओर कुछ ऐसा है ना जा रहा है यह मेरा फर्स्ट मोटो ब्लोगिंग है तो चलते हैं एक मेरा दोस्ता ओर आ रहा है और कुछ दोस्त आगे की ओर जा रहे हैं चलते हैं गाइस अभी कि मैं पहुंच चुका हूँ अंधिकापूर के लगवग 20 किलमीटर का रास्ता सफर कर चुका हूँ अभी तो चलते हैं है आगे की और कुछ गाओं के गुजर रहा हूं मेरे कुछ गाओं के बारे में कुछ पता नहीं है लेकिन फिर भी चलते हैं क्या है मेरे को लगबख सो किलो मिटर का सफर करना है अभी हम जा रहे हैं बगीचा के एरिया को पूरा घुमना है जात्पूर जीला कि आप डाउन मेरे को लगबख 400 किलो मिटर पड़ जाएगा सारे तीन से 400 किलो मिटर कुछ ऐसा है नजारा रास्ता का देख सकते हैं पूरा हारा बहुत ही खुशूरत नजारा है इधर कच्छे त्रह कि आना जारा है दान की खेती है दूनों साइट रोट देख सकते हैं बहुत ही अच्छा है पहार भी है अगल बगल में कुछ ऐसा है नजारा कि अजारा में कि घचए आना जारा भाल जाए है ताइस आप देख सकते हैं पहाड को चाड़ रहा हूं ने पहार की उपर चल रहे हैं हम लोग क्या नजारा है क्या नजारा है इधर देख सकते हैं अपनाया गया है रास्ता इड़ ओ माइक फस्वरस्त है भई केकिया और इथर लेट्व कहने दो खुका हो सम्रें आमेजिन घ्रै जीगहिंताथ dal फॉक्ट gosh बहुत ही खुबसूरत जगा है देख सकते हैं इधर का मार्केट बहुत ही प्यारी सी जगा बतौली तो कुछ ऐसा है ना जारा अभी थोड़ा दोस्त लोग इधर है मैं थोड़ा आगी की रास्ते पर गुज गया था तो जाना है इधर तो गाइस अभी हम लोग रुके हुए होटल में नाश्ता उस्ता कर रहे हैं अब यहां से चलते हैं एक दोस्त कहीं कजार कर रहे थे वह दोस्त आया नहीं है बोला आप तुम लोग जालते रहो धीरे धीरे हम आएंगे पीछे पीछे लोकेशन सेंट कर दिया हूं आटसप में वह लोकेशन देखकर आ जाएगा तो अब चलते हैं यहां से तो गाइस सब यहां से चलते हैं तो यहां नास्ता उस्ता कर चुके हैं नास्ता करके अब यहां से निकल रहे हम लोग चलते हैं आगे बतावली से निकल चुके हैं हम लोग अब यहां से जा रहे हम लोग बगीचा बगीचा की और चलेंगे आग क्या बता है आज देख सकते हैं कापी मौल में चल रहे हमारे दीके चोई सेंटर भाई तो गाइस आगे लगा हुआ है पोर्ड कैलास कुफा यहां से लगभग 18 किलोमेटर पड़ेगा बगीच्छा रजपूरी जल प्रपाथ 21 किलोमेटर चासपूर 116 किलोमेटर तो गाइस अभी मैं सोचा था 10 से 15 किलोमेटर तो 17 किलोमेटर भी पड़ेगा तो सही है चलते हैं क्या करें घर से निकल गया है तो जाना ही पड़ेगा लाग किलोमे मैं सोने और एटा पते हैं किलोमेटर चासवर घर संेल प्रपाथ 25 किलोमेटर प्रपाथ 2 कि झालतोमेटर शी इंशा लाग पहार को काट के बनाया गया रास्ता बहुत ही कुफसूरत और अब लोग पहुंच गे रजबूरी वाटरफॉल बहुत ही कुफसूरत है गाइस यह रहा वाटरफॉल क्या जग है भाई साब करें अच्छा लगे तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो में बने रहने के लिए धन्यवाद तो गाइस आप मेरा नेक्स्ट एपिसोर गरूँ देखें